Friends, welcome back to my channel. मैं हूं अंजनी और आज मैं आप लोगों के साथ चना दाल के तड़के वाली चटनी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं। ये चटनी स्पेशली इडली डोसा के लिए बनाया जाता है, लेकिन अगर आप इस चटनी को पूरी, पराठे या फिर कचौरी या फिर किसी भी स्नैक्स के साथ खाते हैं तो भी ये चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। और अगर आप लोगों को रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DILCHASP RASOI को सब्सक्राइब कर लें।
चना दाल की चटनी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चना दाल को भूनना है। तो यहाँ पर लगभग पचास ग्राम मैंने चना दाल लिया है। अब हम इसे डाल देते हैं और इसे अच्छे से भून लेते हैं। हमें इसे ज़्यादा बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है, बल्कि हल्का सा हीट कर देना है और हल्का सा इतना भून देना है हमें जिससे कि इसका जो टेस्ट है वो सौंधा सौंधा है। तो बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे हम इसे अच्छे से भून लेते हैं। सो फ्रेंड्स, ये देखिए चने दाल में से हल्की सी सुगंध आनी स्टार्ट हो चुकी है और ये अच्छे से थोड़ा सा गर्म भी हो चुका है और हल्का भून भी चुका है। तो अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा नॉर्मल वाटर ले लिया है। अब इस चने के दाल को हमें इसमें डाल देना है ताकि ये अच्छे से फूल जाए। सो फ्रेंड्स, ये देखिए चने की दाल को मैंने पानी में डाल दिया है। तो अब हम इसे फूलने देते हैं। फूलने के बाद जब हम इसे पीसेंगे तो ये अच्छे से ग्राइंड हो जाएगी क्योंकि ये अच्छे से फूल चुकी होगी। तो अब लगभग हाफ आवर के लिए हम इसको इसी में रहने देते हैं। उसके बाद हम इसकी चटनी तैयार करेंगे। ये देखिए अब हमारा जो चना दाल है वो अच्छे से फूल चुका है। तो अब हम इसकी चटनी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसे मिक्सर के जार में डाल देंगे। इसे मैंने एक पानी से धो दिया है। फूलने के बाद जो पानी में मैंने इसे फूलने के लिए डाला था उस पानी को मैंने हटा दिया है और दूसरा पानी यहाँ पे थोड़ा सा डाल दिया था। अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पर तीन हरी मिर्च मैं ऐड कर रही हूँ। चार लहसुन की कलियाँ हम ऐड करेंगे यहाँ पे। इसके अलावा हमें डालना है यहाँ पे तीन से चार चम्मच खट्टा दही, जिससे चटनी में एक अच्छा सा खटापन आएगा और चटनी जब खट्टी होती है तभी उसका जो टेस्ट होता है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो यहाँ पे दही हमने ऐड कर दिया है। तो अब हम इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं स्वाद अनुसार नमक, यानी कि आप अगर ज़्यादा नमक खाते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा डालिए, कम खाते हैं तो कम डालिए। अब इन सभी चीज़ों को हमें बिल्कुल बारीक पीस लेना है। सो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारी जो चटनी है अब बिल्कुल अच्छे से ग्राइंड हो चुकी है। तो इसे निकाल कर अब हम एक कटोरी में डाल लेते हैं।
तो यहाँ पर चटनी को मैंने कटोरी में डाल लिया है। अब हम इसका तड़का तैयार करेंगे। बिना तड़के के ये चटनी अधूरी है। अगर आप इसमें तड़का लगाएंगे तो इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो चलिए अब तड़का तैयार कर लेते हैं। तड़का लगाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कलछुल ले लिया है। अब इसमें थोड़ा सा हम सरसों का तेल डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई जीरा, थोड़े से कलौंजी के दाने, एक चौथाई अजवाइन, एक साबुत लाल मिर्च जिसे हम छोटे छोटे पीस में कट कर लेंगे, इस तरह से तोड़ देते हैं और अब इसे अच्छे से पका लेंगे हम। तो अब हमारा तड़का रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे अपनी चटनी के ऊपर डाल देते हैं। पर हम अपनी चटनी के ऊपर डाल देते हैं और ये देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी चने दाल की चटनी रेडी हो चुकी है। तो अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरी यूट्यूब चैनल DILCHASP RASOI को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दे जिससे कि मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो friends take care and good bye. फिर मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ।